Hello students, welcome back to my YouTube channel. आज हम लोग exercise 9.3 का क्वेश्चन नंबर 4 सॉल्व करेंगे, जो कि class 8 का बहुत इंपॉर्टेंट जो चैप्टर है Algebraic Expression and Identities। तो हम लोग एक एक करके, जैसा कि मैंने आपको प्रीवियस क्लास में भी हम लोग एक एक क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सीखे थे। मेरा जो लास्ट वीडियो था वो क्वेश्चन नंबर 3 पर मैंने बतलाया आपको, अगर आप नहीं देखे तो एक बार आप जा कर के ज़रूर देख लीजिए। तो आज हम लोग सॉल्व करने जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर 4। तो क्वेश्चन नंबर 4 क्या कहता है, simplify three x bracket four x minus five bracket close plus three and find its value for x equal to three and x equal to one by two. इन दो कंडीशन में इसका वैल्यू हमें क्या करना है, इसका वैल्यू हमें फाइंड करना है। एक बार हम x का वैल्यू 3 पुट करके इस, इस वाले एक्सप्रेशन को सॉल्व करेंगे और एक बार हम लोग x का वैल्यू वन बाई टू पुट करके इस एक्सप्रेशन को सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो चलिए हम लोग आगे देखते हैं कैसे इसको सॉल्व करना है। तो क्वेश्चन है आपका three x four x minus five. तो हम लोग जब क्या लिए, when x equal to three, तो हम लोग कैसे इसे सॉल्व करेंगे, तो 3 के ज-, एक्स के जगह में आपको क्या क्या पुट करना होगा, 3 पुट करना होगा। तो ये हो गया थ्री थ्री जा नाइन, फोर थ्री जा twelve minus five is equal to nine, bracket of खुलेगा तो यहाँ पे मल्टीप्लाई का साइन, और 12 में आपका 5 जाएगा तो ये आपका हो जाएगा 7। उसके बाद हम लोग इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री, तो ये हो जाएगा आपका सॉल्व करने के बाद इसका आंसर। वही जब हम लोग जो सेकेंड मेरा कंडीशन क्या दिया हुआ आपका, जब x का वैल्यू वन बाई टू होगा तो इसे हम लोग सॉल्व करेंगे तो उसका रिजल्ट क्या आएगा। तो चलिए हम लोग सॉल्व करते हैं। फोर एक्स माइनस फाइव, तो ये आपका हो जाएगा three into one by two, four into one by two minus five, तो थ्री बाई टू ये हो गया, ये हो गया four by two minus five. अब हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं कि हमें यहाँ पे एलसीएम लेने की ज़रूरत है, तो एलसीएम हो गया 2, ये हो गया आपका 10, तो three minus two, three by two into minus six by two, तो एटीन बाई फोर। तो अगर हम लोग इसे सिंप्लीफाई करेंगे तो ये क्या 2 का टेबल से जा रहा है ना, टू टू जा फोर, टू नाइन जा एटीन, तो इसका आपका आंसर क्या हो जाएगा, nine by two minus nine by two इसका आंसर होगा। एक बार मैं आपको फिर से समझा देती हूँ। <clears throat> 3 और एक्स के जगह में हम लोग वन बाई टू पुट किए, उसी तरह से 4 और एक्स के जगह में हम लोग वन बाई टू पुट किए, थ्री वन जा थ्री और नीचे आपका 2 है तो थ्री बाई टू हो गया, और फोर बाई टू यहाँ पे हो गया और यहाँ पे माइनस फाइव था। अब हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं चूँकि यहाँ पे माइनस का साइन है तो हम लोग को क्या करना होगा, एलसीएम लेकर के सॉल्व करना होगा। तो हम लोग यहाँ पे एलसीएम लिए तो 4 और वन इंटू टू तो फाइव इंटू टू करेंगे तो टेन, ठीक है। इतना तो आप लोग को आता हो क्योंकि आप class 8 में हैं। <clears throat> उसके बाद आप यहाँ पे देखिए थ्री बाई टू हो गया। अब फोर माइनस टेन, तो ग्रेटर कौन है दोनों में, टेन ग्रेटर है और उसका साइन क्या है, नेगेटिव का, तो माइनस सिक्स और नीचे आपका डिनोमिनेटर में क्या था, टू था। सिक्स इंटू थ्री आपका एटीन हो गया और साइन आपका नेगेटिव हो गया, टू टू जा फोर। अब इसे हम लोग क्या किए, टू का टेबल से हम लोग इसे कट किए, तो ये हमारा ओवरऑल रिजल्ट आपका ये आ गया, ठीक है। चलिए तो हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर बी। मैंने यहाँ पे बस ऐसे ही लिख दिया है क्योंकि ये भी क्वेश्चन एक से ही, एक के जैसा ही सेम है, बस यहाँ पे कंडीशन क्या है, तीन कंडीशन है आपका। तीन ए का वैल्यू आपका क्या है, जीरो, वन और माइनस वन। इन तीनों को हम लोग बारी बारी से ए का वैल्यू ए के जगह पे पुट करेंगे और इस वाले एक्सप्रेशन को हम लोग क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। तो पहला हम लोग क्या लेते हैं, जब ए इक्वल टू जीरो रहेगा तो इक्वेशन हम लोग लिख लेते हैं A, A square plus A plus one bracket close plus five. अब यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जब ए के जगह हम लोग जीरो पुट कर दिए तो ये भी ओवरऑल तो जीरो ही हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे ब्रैकेट का मतलब क्या होता है, मल्टीप्लाई, और अगर हम लोग किसी भी चीज़ को जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो जीरो हो जाएगा, तो आपका ये भी पूरा जीरो हो जाएगा प्लस फाइव, तो आपका सिर्फ इसका आंसर क्या हो गया, फाइव, ठीक है। सेकेंड कंडीशन हम लोग देखते हैं जब ए का वैल्यू वन होगा, तो यहाँ पे आप ध्यान से देखिए A, A square plus A plus one plus five. अब हम लोग ए के जगह में हम लोग को क्या पुट करना है, वन, तो वन, वन का square plus one plus one plus five, तो वन इंटू वन का कितना भी स्क्वायर रहेगा उसका वैल्यू वन ही आएगा, one two three plus five. तो पहले हम लोग बोर्ड मास के अकॉर्डिंग हम लोग चलेंगे, तो पहले क्या आता है, पहले मल्टीप्लाई, मल्टीप्लिकेशन आता है तब एडिशन आता है, तो three plus five is equal to eight, ये हो जाएगा आपका आंसर। अब हम लोग इसका कंडीशन थ्री क्या है, A equal to minus one, तो हम लोग यहाँ पे पुट करेंगे माइनस वन, माइनस वन का square plus minus one plus one plus five.
तो चलिए हम लोग नेक्स्ट स्टेप में देखते हैं क्या होगा। माइनस वन, मैंने आपको पहले भी बताया है कि अगर आपका पावर जो है वो इवन है, मतलब यहाँ पे आपका पावर क्या है, टू है, तो आपका साइन क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। तो ये हो जाएगा plus one, plus into minus, minus one, plus one, और ये आपका फाइव वैसे रहेगा। अब चूँकि हम लोग को क्या करना है, बोर्ड मास के अकॉर्डिंग हम लोग पहले ब्रैकेट का, ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं। ब्रैकेट के अंदर जितना भी सॉल्व करते हैं तो ये प्लस वन और माइनस वन कैंसिल आउट हो गया, तो minus one into one plus five, उसी तरह से माइनस वन प्लस फाइव ये हो गया, और फिर फाइव में माइनस वन जाएगा तो फोर, ये हो गया आपका आंसर। अब मैं आपको एक बार फिर से समझा देती हूँ। ए का वैल्यू हमें क्या पुट करना था, माइनस वन, तो ये हमारा इक्वेशन दिया हुआ है, एक्सप्रेशन जो है वो हमारा दिया हुआ है। अब हम लोग ए के जगह में हम लोग माइनस वन को पुट किए, पहले ए के जगह में माइनस वन, फिर माइनस वन का स्क्वायर, फिर माइनस वन, यहाँ तक आपका, आपको क्लियर हो गया। उसी तरह से अब हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं कि माइनस वन का स्क्वायर क्या हो जाएगा, plus one, plus into minus हम लोग जानते हैं माइनस होता है, प्लस वन। अब यहाँ पे चूँकि हम लोग को पहले ब्रैकेट का, ब्रैकेट के अंदर को हम लोग को सॉल्व करना होता है, तो एक प्लस से एक माइनस वन क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, तो आपका प्लस वन सिर्फ यहाँ पे बचा। अब माइनस वन चूँकि ब्रैकेट के बाहर था तो यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन का साइन है, ब्रैकेट का मतलब होता है मल्टीप्लाई, तो माइनस वन इंटू वन और ये फाइव, तो वन इंटू वन क्या होगा, वन होगा, लेकिन साइन आपका क्या है, नेगेटिव है, प्लस फाइव, तो फाइव में माइनस वन करेंगे तो फोर, ये आपका आंसर हो गया। ओके स्टूडेंट्स, तो अभी हम लोग क्वेश्चन नंबर, जिस तरह से हम लोग क्वेश्चन नंबर यहाँ पे आप देखिए कि ये हम लोग अभी क्वेश्चन नंबर फोर सॉल्व किए, आगे हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव को सॉल्व करने के लिए सीखेंगे। तो आपको अगर मेरा वीडियो ऐसे ही हेल्पफुल लगे तो आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करिए, ताकि मैं आप लोग के लिए हर एक एक्सरसाइज का एक एक क्वेश्चन को आप तक पहुंचा सकूं और आपका सारा डाउट को क्लियर कर सकूं। Okay students, thank you, bye bye.